नमस्कार मैं हूँ वैभव नाज शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन मित्रों अपने कारिक्रम के माध्यम से मैंने कई बार आपको बताया कि जब आप प्राताकाल सुबह जगते हैं बिस्तर पर आपकी जब निद्रा खुलती है तो सबसे पहले यूँ ही इधर उधर नहीं देखने लगना चाहिए जो हमारे शास्तर का नियम है कि हाथ देख करके मंत्र बोल के कराग्रे वस्ते लक्षमी करमद्येच सरस्वती ये बोल करके अपना हाथ चेहरे पर लगा करके उठना चाहिए मैंने आपको ये भी एक बार बताया था कि भूमी का इस पर्ष भी यानि उठते ही तुरंत जमीन पर पैर नहीं रख देना चाहिए उसका भी कुछ नियम है भूमी इस पर्ष के लिए तो आज हम लोग इस विशय पर चर्चा करेंगे कि जब आप बिस्तर से जमीन को यानि भूमी का इस पर्ष करें जब आप सुबह उठें तो क्या बोल करके और किस कामना के साथ भूमी पर पैर रखना चाहिए और उनको प्रणाम करके उसकी क्या सही विधी क्या मंत्र है ये पहले भी मैं बता चुका हूँ आज फिर आप लोगों के दर्षकों की दुबारा डिमांड पर मांग पर इस एपिसोड को हम लो ही विशेश और बहुत मात्वपूर्ण अंग है जिसके बिना जीवन गतिहीन है पैर के बिना इंसान विवश और असहाय हो सकता है हलाकि मजबूत इक्षाशक्ति के लोग बिना पैरों के भी जीवन को सफल बना लेते हैं धर्म ग्रंतों में वामन अवतार अंगत का पैर जमाना श्रीराम का अहिल्या उधार जैसे अनिक प्रसंगों में चरण यानी पैर ही कल्यानकारी दंभ को तोड़ने वाले या पावनता का प्रतीक बने यही कारण है कि जीवन को सफल बनाने और कोशिशों में यही पैर आपके न डगमगा जाएं और बिना बाधाओं के आ रखने समय एक विशेश मंत्र बताया गया जिसके द्वारा देवता का इस्मरण करके उनसे आग्यान ले करके ही खास्थतार पर भूमी देवी से आग्यान ले करके ही आपको प्रिथ्वी का जमीन का स्परश करना चाहिए यह महतव हमारे शास्त्रों में है इस से देव कृ पर पासे हर कदम सुरक्षित और काम्याभी की तरफ आगे बढ़ते हैं काम्याभी तक पहुचाने वाला ये नियम होता है यह मंत्र विशेश रूप से मात्र शक्ति का इस्मरण है शक्ति का ही स्वरूप देवी लक्षमी की उपासना सुख धन और एश्वरे देने वाली मान रखते ही या यूँ कहें कि पैर रखने से पूर्व इस मंत्र को सिर्फ एक बार बोल करके भूमी का इस पर्ष करके आपको जमीन पर पैर रखना चाहिए तब आप कदम आगे बढ़ाएं ये मंत्र है समुद्र वसने देवी परवत इस्तनमंडले विश्नु पत्नी नमस्त पादस परशम चमस्वमे इस मंत्र को दूसरे तरीके से भी बूला जाता है समुद्र मेखले देवी परवत इस्तनमंडले विश्नु पत्नी नमस्तु पादस परशम चमस्वमे वो उनसे आग्या लेते हैं कि आप मुझे मतलब इस मंत्र का भाव यह है कि मैं आपके उपर चरण रख रहा हूं यह पाप मैं करने जा रहा हूं इसके लिए आप मुझे आग्या दें और जो मुझसे यह पाप होने जा रहा है मैं अपने चरण से आपको इस परच करूंगा उसके लिए आप मुझे चमस्वमे अर्थात मुझे चमा करें यह बोल करके उनको प्रणाम करके आप उस पर धूमी पर धर्ती पर पैर रखें इसका दूसरा है करती है कि मैं अब पृत्वी पर खड़ा होने जा रहा हूं आप से मैं आग्या लेता हूं आप से मुझे परमीशन चाहिए कि आप मुझे अपने उपर धारन करें इसका दूसरा भाव ये भी है और सनातन परंपरा है उसमें हर चीज के लिए आपको विनमरता के भाव दिखेंगे हर चीज से जुड़ा हुआ कोई ना कोई एक मंत्र है आपको फूल तोड़ना है तो उससे भी आपको व्रिक्ष से पौधे से आग्या लेनी है कि आप से मैं फूल लेना चाहता हूं मुझे आग्या दीजिए तुलसी पत्र तोड़ना है तो उसके लिए भी नियम है तो हमारा जो सनातन धर्म है जो परंपरा है वो पूरे संपूर्ण श्रिष्टी को चराचर जगत को सब में प्राण मानते हुए सबसे एक कनेक्शन इस्थापित करता है हम लोग नदियों को पूछते हैं पहाडों को पूछते और ठीक वैसे ही पूछते हैं जैसे एक आदमी की एक मनुष्य की परिकल्पना की जाती है कि हम पीपल के पूजा कर रहे हैं यह जड़ है तो इनके पैर हैं हम अगर गिरिराज जी जाते हैं जो पहाड है तो उनकी भी एक आकृती है मू मसाथ करेंगे अपनाएंगे तो आपको फायदा अवश्य मिलेगा कोई भी ऐसा कारण नहीं है कि आप असफल हो पाएं तो मित्रों आशा करता हूँ कि ये छोटे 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 उपाए सुझाव आपके जीवन को बहतर बनाने के लिए आपको आध्यात्म से जोडने के लिए काफी लाबकारी होंगे इससे आपको काफी लाब मिलता होगा ग्यान वर्दन होता होगा आप सभी से बार बार आगरा करता हूँ कि जब भी आप मेरे वीडियो देखते हैं तो इन्हें लाइक और शेयर जरूर किया करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इससे सब्सक्राइब करिए इसी शुब कामना के साथ कि आपका दिन शुब हो मुझे आग्या दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभाफ़त नमस्कार जटिल समस्या हो या भाग्ये वाधा हो व्यापार नौकरी शादी की समस्या करियर की चिंता हो या वैवाईक जीवन में हो सुक्का भाफ पाईए अपनी समस्त जोटिश्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल चमतकारी प्रभावशाली समाधार एक जानमाना और विश्वस्तिय नाप आचारे पंडित श्री वैभवनात शर्माजी काशी के 400 वर्ष पुराने प्रतिष्ठे और अंतर राष्ट्रे ख्याती प्राव राज जोतिशी परिवार की आठवी बीडी के जोतिशी और वा व्यक्तिकर्द या फिर फोन पर अपॉइंट्मेट लेने के लिए कॉल करें 9818-300-146-9990-724-131 या फिर एमेल करें शर्मा.webhub at the rate gmail.com पर